हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome to my channel Chatori Rajani. Ganpati ji की फेस्टिवल चल रही है, आपको पता है। मैं रोज़ प्रसाद या भोग जो भी बोले बना के लेके जाती हूँ। तो अभी रिसेंटली आपने रील में देखा होगा कि मैं कोकोनट राइस बना के लेके गई थी। तो यहाँ पे मैंने करीब तीन बड़े नारियल लिए हैं, उनको मैंने पील कर लिया था पीलर से। तो ध्यान से करना वरना ना लग जाएगा, जैसे मेरी उंगली कट गई थी। अब मैं ना इनको बिल्कुल बारीक बारीक काट रही हूँ ताकि ना मिक्सी में ईजिली पिस जाए। अगर आपके पास वो कोकोनट स्क्रेपर है, मुझे हिंदी में बोल क्या बोलते हैं पता नहीं, नीचे लकड़ी की पट्टी होती है, ऊपर नाइफ़ होता है ऐसे शेप में, उस पर ना आप स्क्रेप कर सकते हो ना, तो बहुत अच्छा है, इजी काम है, फटाफट हो जाता है। तो यहाँ मैंने चावल चढ़ा दी थोड़ा नमक डाल के, और ये जो कोकोनट है सारा मैं मिक्सी में धीरे धीरे चला के बिल्कुल एकदम बूरा जैसे कर लूँगी। पानी बिल्कुल मत डालेगा, ये सिर्फ कोकोनट ही बहुत ईजीली हो जाता है। सो ये करके ना आप रेडी कर लीजिएगा। चावल भी साइड बाय साइड हो रहे हैं, चावल जैसे ही हो उन्हें ठंडा करना है। ये देखिए नारियल कितने अच्छे से हो गया है। तो मैं बना रही हूँ काफ़ी लोगों के लिए, इसलिए मैंने ज़्यादा नारियल लिया। अगर आप अपने घर के लिए सिर्फ दो तीन लोगों के लिए बना रहे हो तो आधे नारियल से भी हो जाता है। अब धीरे धीरे मैं सारा सामान इकट्ठा कर रही हूँ जो मुझे चाहिएगा कोकोनट राइस के लिए। यहाँ पे सूखी लाल मिर्चें हैं, खूब सारा फ्रेश कड़ी पत्ता मैं ले आई हूँ। अब लाल मिर्चें काफ़ी बड़ी बड़ी है तो मैं इनको दो तीन टुकड़ों में काट रही हूँ। आप है ना हरी मिर्च भी यूज़ कर सकते हैं, उसको लंबा लंबा तीन चार स्लाइसेस में काट लीजिए। और अदरक भी डाल सकते हैं। मैं हरी मिर्च नहीं यूज़ कर रही क्योंकि बहुत सारे बच्चे भी होते हैं जो भोग खाता प्रसाद खा लेते हैं, इसीलिए, वरना मुझे तो हरी मिर्च डालना बहुत अच्छा लगता है। और कड़ी पत्ते में बिल्कुल कंजूसी ना करें, खूब सारा डालें, बहुत ही अच्छा लगता है, खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। लकीली अभी जिस सोसाइटी में मैं रह रही हूँ ना, वहाँ पे दो तीन पेड़ है कड़ी पत्ते के, तो मैं रोज़ थोड़ा थोड़ा तोड़ के ले आती हूँ। और ये लिए मैंने मूँगफली। तो मूंगफली में ना एक ऑप्शन ये है कि आप छिलका उतार के भी ले सकते हो या विद छिलका ले सकते हो। मेरी पूछेंगे तो बिना, मुझे हमेशा बिना छिलके की पसंद है, क्योंकि छिलके वाली मूंगफली जब हम लोग तेल में करते हैं ना तो छिलका कई बार अलग हो जाता है, तो वो अगर मुंह में आए तो तलवों में चिपकता है, इसलिए मुझे लगता है बिना छिलके की होनी चाहिए। लेकिन अभी मैं सुबह लेके आ गई थी, हड़बड़ में मैंने ध्यान नहीं दिया। और यहाँ पे मैंने थोड़ी राई ले ली है, यहाँ पे है काजू, तो खूब सारे काजू लेने, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इनका भी। हरी मिर्च अदरक आप चाहो तो काट लेना। मैंने थोड़ी सी चने की दाल ली है, मेरे ख्याल से उड़द की दाल भी साबुत डलती है, लेकिन मेरे पास अभी फिनिश थी तो मैंने चने की दाल डाली। मैं ना थोड़ा सा कम प्रेफर करती हूँ चावलों में दाल डाल के भूनने का, क्योंकि कई बार ना वो मेरे दांत में वो कट-कट बोल रहे हैं, मुझे अच्छा नहीं लगता। तो यहाँ पे मैंने घी लिया है, खूब सारा घी, क्योंकि हम खूब सारा बना रहे हैं इसलिए खूब सारा, और कंजूसी बिल्कुल नहीं। ये घर का बना हुआ घी है, ये वाइट इसलिए क्योंकि हम भैंस का दूध लेते हैं। और यहाँ पे देखिए मैंने इसमें डाल दी है राई। सो राई जैसे ही चटकने लग जाए मैं इसमें डाल रही हूँ सूखी लाल मिर्चें, इनको भी हल्के से भून लेते हैं। फिर डालेंगे चने की दाल। तो चने की दाल ना हल्का सा जैसे ब्राउन होने लग जाए ना, उस टाइम पे आप डाल लीजिए अपनी मूंगफली। मिर्च देखिए थोड़ा सा रंग बदल रहा है तो मैं साइड से ना अभी मिर्चें भी निकाल के रख लूँगी और मूंगफली को अच्छे से भून लेंगे ताकि ना एक कलर आ जाए ब्राउन, तो वो भी और अच्छी लगेगी। मूंगफली भूनते ही मैं इसमें काजू डाल रही हूँ। काजू डाल के भी आप अच्छे से इसे भूनिए। आपको जो कलर पसंद हो रखिए, मतलब medium brown, dark brown, light brown जैसे। और फिर डाल देंगे हम हमारे हरी लाल मिर्च और कड़ी पत्ता। अगर आप ला हरी मिर्च और अदरक यूज़ कर रहे हो तो इस टाइम डाल के भून लेना। फिर डालेंगे पूरा का पूरा नारियल, इसे करेंगे मिक्स। अच्छा, इससे हम डालेंगे अभी नमक। नमक स्वाद के अनुसार डाल लीजिए। वैसे चावल उबालते वक्त भी मैंने उसमें नमक ऑलरेडी डाल रखा है, तो सोच समझ के थोड़ा नमक डालिएगा। तो इसमें मैंने नमक डाला और मैं साथ में डालूंगी खूब सारा काली मिर्ची का पाउडर। पता है क्या, अगर आप फ्रेशली कूट के डालेंगे, थोड़ी सी दरदरी रखेंगे ना, बहुत अच्छी लगेगी वो। और इसे हम कर लेंगे बढ़िया से मिक्स ताकि सारे फ्लेवर्स इकट्ठे हो जाएं। अभी मैंने गैस बंद कर दिए, वरना ना नारियल भी बहुत जल्दी कलर चेंज करके जल जाएगा। तो गरम कढ़ाई में ही मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ और फिर डाल दूँगी मैं हमारे चावल के साथ। सो मैं धीरे धीरे करके ना नारियल का ये जो मसाला है थोड़े थोड़े चावल में धीरे धीरे करके मिलाते जा रहे हो। ध्यान रहे इस वक्त जब भी आप चावल यूज़ करें ना, ठंडे हो बिल्कुल, गर्म नहीं, वरना वो टूटेंगे।
हल्के हाथों से सारे चावलों को धीरे धीरे मिक्स कर लेना है ताकि चावल हमारे टूटे नहीं। और ये कोकोनट राइस आप सर्व कर सकते हैं सूखी आलू की सब्ज़ी के साथ। और यहाँ पे मैं हूँ रेडी और मेरे ले जाने के लिए प्रसाद भी है रेडी, कोकोनट राइस। और साथ में मैंने बनाया था यमी वाला खीरे का रायता, जिसमें ऊपर से मैंने डाला था खूब सारा अनार। जैन साहब भी टाइम से आ गए, हम आरती के लिए पहुंच गए थे। और यहाँ पे देखिए अब लग रहा है Bappa को भोग। सो यही प्रार्थना करूँगी कि हम सबको और आप सबको भी खूब सारी ढेर सारी खुशियाँ दे, अच्छी सेहत दे Bappa, और ऐसे ही हमारा साथ जोड़े रखे आपके साथ। और ये देखिए भोग की थाली, जो कुछ अपने अपने घर से कोई ना कोई बना के ला सकते थे वो ले आते हैं और भोग लगाते हैं।